सुना दो भाई हरियाणा वालों के ज्ञान से थारे। भाई तड़के तड़के तड़की तड़की ठंड पड़न लाग रही है और तड़कती भड़कती जमा कसूती व सुथरी खबर आपके लिए तड़के तड़के लेकर हाजिर हो गया। प्रतिदिन की तरह हर रोज सुबह छह बजे YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत आपका धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। बड़ा प्यार व सहयोग आपको YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर मिला। उम्मीद है आगे भी आप अपना ऐसा ही प्यार व सहयोग बनाए रखेंगे। जो भी चीज हरियाणा की छोटी बड़ी योजना हो, बीपीएल राशन कार्ड हो, आयुष्मान कार्ड हो, हरियाणा फैमिली आईडी से जुड़ी छोटी बड़ी अपडेट हो, हरियाणा सरकार का छोटा बड़ा आपसे जिसका हित हो, आपसे जिसका सरोकार हो, हरियाणा का एकमात्र चैनल है जो आपको डिजिटल पर देता है। और ऑनलाइन जो योजनाएं आती है हरियाणा किसी भी प्रकार की, उसका ऑनलाइन फॉर्म भी हम इस पर डिजिटली भरकर आपको दिखाते हैं। तो साथियों, एक नई पहल हरियाणा में, एक नई शुरुआत, आपका बड़ा प्यार व सहयोग मिला है। अब आज की बड़ी बड़ी खबरों की ओर रुख कर लेते हैं। आज दिन शनिवार, तारीख 7 January 2023, हरियाणा की 20 फटाफट बड़ी खबरें, Haryana Top Breaking News. राज्य स्तरीय उद्घाटन व शिलान्यास श्री मनोहर लाल खट्टर जी द्वारा डिजिटली किया गया। प्रदेश को 2000 करोड़ रुपए की यह सौगात भिन्न भिन्न जिलों में सीएम साहब ने दी। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अठारह सौ बयासी करोड़ रुपए का तोहफा नए साल पर प्रदेश की जनता को दिया। इस दौरान उन्होंने कहा, हमने कहीं भी किसी भी प्रकार का भ्रष्टाचार 8 साल के दौरान नहीं किया है। एक रुपए जो हमने दिया है व्यक्ति तक, आम जन तक एक रुपए वो पौ-, पैसा पहुंचे, इसके लिए हमने पोर्टलों की स्थापना की, सीधा व्यक्ति के खाते में पहुंचा और अन्य गुणगान अपनी विकास योजनाओं का सीएम साहब ने किया। इस दौरान सीएम ने विपक्ष जो पोर्टल पर सवाल खड़े कर रहा है उसके बारे में भी बोले। बीपीएल राशन कार्डों को लेकर भी CM Manohar Lal खट्टर बोले। उन्होंने कहा, हमने 12 लाख नए राशन कार्ड बनाए, पूरी दुनिया गुरुग्राम की चमक देख रही है और ये भिन्न भिन्न जिलों में जो सौगातें CM Manohar Lal खट्टर ने दी हैं वो आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हो। अंबाला को सीएम ने दी सौगात, रोहतक को सीएम ने दिया 67 बिस्तर का आईसीयू, 35 करोड़ की परियोजना, परियोजनाओं शिलान्यास उद्घाटन, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, भिन्न भिन्न जिलों में, ये लगभग सभी 22 जिलों में समान रूप से अठारह सड़सठ करोड़ रुपए मुख्यमंत्री द्वारा आज जो है उद्घाटन किया, परियोजनाओं का शिलान्यास किया। अब दूसरी बड़ी खबर की ओर रुख करते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, जो भी कमी आपको लगे वो कमी कमेंट के माध्यम से हमें बताएं, हम उसे अगली वीडियो में दुरुस्त करने की सोचेंगे, कोशिश करेंगे। भारत जोड़ो यात्रा का हरियाणा में दूसरा चरण आज से शुरू, कल से शुरू हो गया। पानीपत के सनौली गांव से ये कार्यक्रम शुरू हुआ। पानीपत में एक भव्य विशाल रैली को श्री राहुल गांधी जी ने संबोधित किया। इस दौरान राहुल गांधी ने हरियाणा प्रदेश की सरकार को और हरियाणा प्रदेश को बेरोजगारों का चैंपियन बताया, क्योंकि अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आती है, उस रिपोर्ट में हरियाणा को सबसे बड़ा जो है बेरोजगारी दर में नंबर एक रखा गया। इस दौरान राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर भी निशाना साधा। दूसरे फेज की जो ये रेल भारत जोड़ो यात्रा है, ये कल 6 जनवरी से और 10 जनवरी तक अंबाला चार दिन का लंबा, चार पांच दिन का लंबा चलेगा। उन्होंने कहा 2019 में हम एक योजना लाए थे, इसमें हर गरीब व्यक्ति के खाते में बहत्तर हजार रुपए देने थे। हमारी सरकार आने पर हम ये धन आम जन को देंगे। वर्तमान में मोदी सरकार ये जो धन है ये मीडिया को दे रही है। और भी कटाक्ष इस दौरान राहुल गांधी ने किया। मीडिया पर लगाम, जिस पर दिखेगी मोदी जी की तस्वीर उसी को मिलेगा पैसा। पहले चार सौ रुपए का सिलेंडर होता था, महंगाई पर भी हल्ला बोल श्री राहुल गांधी जी ने किया। पहले सिलेंडर चार सौ रुपए का मिलता था, अब हजार रुपए का सिलेंडर हो गया है। और इस दौरान पेट्रोल डीजल पर भी राहुल गांधी ने कटाक्ष किया। अग्निवीर योजना पर सवाल खड़े किए। सौ लोगों के पास, हिंदुस्तान के सौ अमीर लोगों के पास देश का आधा धन। हुड्डा पूर्व मुख्यमंत्री हरियाणा प्रदेश बोले, दिल्ली कांग्रेस की होगी। पानीपत में पांच पतों में एक पत पानीपत हरियाणा जवान किसान और पहलवान की धरती है। ये जनसमूह बता रहा है भारत देश में बदलाव होने जा रहा है। आने वाली जो सरकार है वो कांग्रेस की सरकार होगी। हरियाणा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष श्री उदयभान जी बोले, राहुल ने मोदी को किया बेनकाब। अब मौसम व तापमान की बात कर लेते हैं। हरियाणा में अभी जारी रहेगा सर्दी का कहर, तापमान कम होने के आसार कम, रेड अलर्ट का खतरा। मौसम विभाग चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय जो हरियाणा का मौसम विभाग मौसम का अनुमान लगाता है, उसके अनुसार सात आज व कल सात व आठ जनवरी को अधिकतम तापमान चौदह पंद्रह डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान सात से आठ डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना। नौ जनवरी के बाद से न्यूनतम और अधिकतम तापमान में थोड़ी बढ़त होने का पूर्वानुमान और कल से आसमान में बादल छटने की जो है बादल हटने की आशंका मौसम विभाग ने जताई है। कल आज कल से आपको हल्की हल्की धूप मौसम में प्रदेश के अंदर देखने को मिल सकती है।
हरियाणा के पंचायत मंत्री आज फिर भड़के सरपंचों पर। पंचायत मंत्री और जो सरपंचों का जो विवाद है वो गहराता जा रहा है। एक तरफ सरपंच जो एसोसिएशन है वो जो है प्रदेश स्तरीय आंदोलन जो है पंचायत मंत्री के विरुद्ध बुलाने पर तुड़ा हुआ है। जब तक पंचायत मंत्री माफी नहीं मांगेंगे हम जो है आंदोलन रद्द नहीं करेंगे और इसी प्रकार का जो विरोध है वो विरोध हम लगातार जारी रखेंगे। जनता का पैसा नहीं खाने दूंगा पंचायत मंत्री। इस दौरान पंचायत मंत्री ने विरोध करने वाले सरपंचों को चले हुए कारतूस बोला। फतेहाबाद में बोले पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली, जनता का पैसा जेबों में डालने नहीं दूंगा। सरपंच जो जनता की उम्मीदों पर खरा उतरे, ना कि पंचायत मंत्री जी का विरोध करें। सरपंचों के साथ चाय पी, इस दौरान उन्होंने जो है अपने गुणगान भी गाए। हरियाणा का एकमात्र पंचायत मंत्री हूं जिन्होंने सरपंचों के साथ चाय पी और सब जिलों में जो है हमने सरपंचों के साथ बैठक की। सरपंचों का ये विरोध, सरपंच एसोसिएशन ने जो ये विरोध का फैसला लिया वो हाल ही में एक गांव में प्रोग्राम के दौरान वर्तमान सरपंच उसकी पंचायत मंत्री की बैठक में ना आने के कारण उसके खिलाफ बोलना और राइट टू रिकॉल का जो कानून है उस कानून पर बोलना कि इसको राइट टू रिकॉल के तहत हटाओ, ये सब जो है पूरी सरपंच एसोसिएशन हरियाणा को बुरी लगे। दूसरा ई टेंडरिंग के विरोध में यह आंदोलन हरियाणा पंच सरपंच एसोसिएशन ने शुरू किया। अब अगली खबर की ओर रुख करते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, गला थोड़ा बैठ रहा है, बाकी आपका प्यार व सहयोग बहुत अधिक मिला है। हरियाणा सरकार मंत्री पर आरोप की जांच शुरू कर दी है। खेल मंत्री श्री संदीप सिंह जी पर यौन शोषण के जो आरोप थे वो महिला कोच ने लगाए थे, जिसकी जांच शुरू कर दी गई है। संदीप पर गिरी गाज। हिसार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में चीफ गेस्ट मुख्य अतिथि बनकर पहुंचना था, लेकिन ऐन वक्त पर सरकार ने कार्यक्रम किया रद्द। भारी विरोध को देखते हुए लिया गया है यह फैसला। हरियाणा मंत्री संदीप सिंह पर आरोपियों की जांच, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण और कोच का सेल फोन सीएफएसएल जांच के लिए भेजा। तीन दिन बाद दिल्ली से आएगी रिपोर्ट। महिला कोच के कपड़ों का होगा मिलान, महिला कोच से फिर पूछताछ की तैयारी। संदीप की जगह पर देवेंद्र बबली को बनाया गया चीफ गेस्ट। अब अगली खबर की ओर रुख करते हैं। आज सरकार ने सभी रिक्त, ये बेरोजगारों के लिए बहुत बेहतरीन ये खबर है, सभी रिक्त पदों में पचास हजार भर्ती 2023 के अंदर करने का ऐलान किया है और सीएम साहब ने ये ऑन the record camera पर ये उक्त बातें बोली। पैंतीस हजार ग्रुप सी की भर्ती, पंद्रह हजार ग्रुप डी की भर्ती करने का किया ऐलान।
हरियाणा सरकार ने जारी किया ग्रीवेंस पोर्टल। बीपीएल परिवार पहचान पत्र की समस्याओं को देखते हुए प्रदेश सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है। जिस प्रकार पात्र व्यक्ति बीपीएल सूची से बाहर हो गए, उसे देखते हुए यह फैसला लिया गया। ग्रीवेंस पोर्टल प्रदेश की जनता के लिए जारी कर दिया गया है। हिसार डीसी बोले, बीपीएल लिस्ट में नाम कटने वालों को ऑनलाइन दर्ज करानी होगी शिकायत। ये हम आपको बोलते हैं खब, खबर भी, विश्लेषण भी। ऐसा नहीं ये बता दी कि भाई ऑनलाइन पोर्टल जारी कर दिया। ऑनलाइन पोर्टल कौन सा जारी किया है वो भी बता के जाएंगे। खबर भी मिलेगी, विश्लेषण भी मिलेगा। अनोखा पहल हरियाणा के अंदर। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। Grievance dot e Disha dot G O in dot in पर अपनी शिकायत दर्ज करवाएं ताकि शिकायत का निवारण उचित माध्यम से हो सके। नाम कटने के ये आठ कारण बताए प्रदेश सरकार ने, जो हम आपको दो से तीन कवरेज लगातार जो है बीपीएल सूची पर आपको हम इसी channel YM news and Yojana Haryana पर दे चुके हैं। यदि आप YM news and Haryana YouTube channel पर जुड़े हैं तो हरियाणा की छोटी बड़ी योजना आपसे बचेगी नहीं, आपसे छूटेगी नहीं। अब कुछ जिलों की न्यूज, जिलों के समाचारों की बात कर लेते हैं। ये राकेश टिकैत, भारत किसान यूनियन के अध्यक्ष, कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा में एक नया अध्याय जुड़ने जा रहा है। 9 जनवरी को राकेश टिकैत जी भारत जोड़ो यात्रा अंबाला में वो शामिल होंगे, इसका ऐलान आज उन्होंने किया। जबकि उत्तर प्रदेश गाजे उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद, बागपत, शामली से होकर जब ये भारत जोड़ो यात्रा गुजरी, तब भी कांग्रेस की तरफ से न्योता राकेश टिकैत जी को दिया गया, लेकिन वो इसमें शामिल नहीं हुए। वो अब 9 जनवरी को हरियाणा प्रदेश के अंदर अंबाला में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होंगे। टिकैत के साथ इस दौरान 10 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल भी होगा शामिल, जो राहुल गांधी से मिलेगा। इस दौरान केंद्र सरकार के एमएसपी पर वादे पर की जाएगी चर्चा। गन्नों का जो किसानों का आंदोलन गन्ना रेट को लेकर हरियाणा प्रदेश के अंदर चल रहा है, उस पर भी होगी चर्चा गन्ने के रेट को लेकर। यह कुछ जिलों की बड़ी खबर है। होमगार्ड कंपनी कमांडर रिश्वत लेते पकड़ा, कैथल में कर्मचारी से तबादले के लिए मांग रहे थे पैसे। हरियाणा में HCS sub divisional magistrate Shri Vakeel Ahmad को रिश्वत लेते पकड़ा, 9.60 लाख रुपए हेराफेरी कर चुनाव जिताने के बदले लिए। जलेबी बाबा को आज मिलेगी सजा, महिलाओं को नशा खिला रेप और ब्लैक ब्लैक मेलिंग केस में कोर्ट ने ठहराया दोषी। जलेबी बाबा के नाम से मशहूर हैं ये बाबा। अंबाला में खनन विभाग की टीम पर हमला, माफिया ने चलते टिप्पर में एसआई को मारा धक्का।
एमडीयू ने जारी की डेट शीट, प्रैक्टिकल और एग्जाम 10 जनवरी से, एमएड स्पेशल की परीक्षा तिथि में क्या बदलाव। ये सभी समाचार आज की ये सरकार की भिन्न भिन्न वेबसाइट, न्यूज आदि से ली गई हैं। जो भी आपको ये समाचार बताए गए हैं, ये समाचार बिल्कुल सटीक व विश्वसनीय व तथ्य आधारित हैं। उम्मीद है आपको सभी समाचार अच्छे लगे होंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। हरियाणा की छोटी बड़ी योजना सबसे पहले सबसे तेज YM news and Yojana Haryana. बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।